Hello everyone, कैसे हैं आप सब। तो लास्ट क्लास में हमने ये देखा कि जो कीटो एसिड्स हैं वो अमाइड में कैसे कन्वर्ट हुए, मतलब प्लांट उस सारे अमाइनो एसिड्स को कैसे बना रहा है फ्रॉम अमोनिया। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे एक बात क्लियर हुई कि दो स्टेप प्रोसेस है ये। पहला स्टेप क्या है, रिडक्टिव अमाइनेशन, कि जो कीटो एसिड्स थे उसको हमने अटैक करवाया उस पर किसका, अमोनियम आयंस का, एंड फिर अमाइनेशन हुई in the presence of glutamate dehydrogenase enzyme and फिर ग्लूटामिक एसिड बना। और ये सारी जो रिएक्शन है ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है क्योंकि NADPH use हो रहे हैं एंड ये रिडक्शन है, रिडक्शन प्रोसेस है। उसके बाद ग्लूटामिक एसिड एक ऐसा बेसिक अमाइनो एसिड है जिससे बाकी सारे अमाइनो एसिड्स बन सकते हैं। ठीक है, सही है। उसके बाद फिर हमने सेकंड प्रोसेस देखी, ट्रांसएमिनेशन। अब ग्लूटामिक एसिड से बाकी सारे अमाइनो एसिड कैसे बन रहे हैं? ग्लूटामिक एसिड क्या है, एक अमाइनो एसिड है, प्लस पायरुविक एसिड हमने किया जो कि 3 कार्बन का कीटो एसिड है। इसका अमाइनो ग्रुप, ग्लूटामिक एसिड का अमाइनो ग्रुप ट्रांसफर हुआ पायरुविक एसिड पे, और क्या हुआ, ट्रांसएमिनेज एंजाइम की प्रेजेंस में ग्लूटामिक एसिड कन्वर्ट हो गया फिर से कीटो एसिड में, क्योंकि उसका अमाइनो ग्रुप कहाँ चला गया, पायरुविक एसिड पे, और पायरुविक एसिड बन गया एलेनिन जो कि एक अमाइनो एसिड है। इजी, सब समझ आ गया। ठीक है, उसके बाद तो हमने एक चीज देखी, एस्पारेजिन और ग्लूटामिन, ये सबसे इंपॉर्टेंट अमाइड्स हैं। एंड अगर हम अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड में हम नाइट क्या ऐड कर दे, अमोनियम आयन ऐड कर दे, तो क्या होगा, ग्लूटामिक एसिड बनेगा। ठीक है, ग्लूटामिक एसिड के बाद ऐसे ही अगर हम ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में अमोनियम आयंस का अटैक करवा दे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे एस्पार्टिक एसिड बन जाएगा। एस्पार्टिक एसिड क्या है, अमाइनो एसिड है। फिर से हम नाइट्रोजन को ऐड करवा दे, मतलब अमोनिया का अटैक करवा दे, एस्पारेजीन बन जाएगा जो एक अमाइड है। और हमें ये पता चला कि अमाइड में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन है as compare to amino acids. फिर एक और प्रोडक्ट के बारे में हमें पता चला, यूरेट्स। यूरेट्स में उससे भी ज्यादा नाइट्रोजन है। अब हो क्या रहा है कि प्लांट को तो लेके जानी है वो नाइट्रोजन, वो वाली नाइट्रोजन लेके जानी है, चाहे वो यूराइड्स की फॉर्म में लेके जाए, चाहे अमाइनो एसिड की फॉर्म में लेके जाए, चाहे अमाइड्स की फॉर्म में लेके जाए। बल्क ट्रांसपोर्ट हो रही है, टाइम उतना लगेगा और एनर्जी भी सेम लगेगी। तो ऐसा क्यों नहीं हो रहा है कि ज्यादा नाइट्रोजन ट्रांसपोर्ट हो? और ऐसा किसमें होता है, सोयाबीन में। सोयाबीन एक लेगुमिनस प्लांट है जो रिच इन प्रोटीन है, इसीलिए क्योंकि ज्यादा नाइट्रोजन ट्रांसफर हो रही है। सिंपल सी बात है, ज्यादा नाइट्रोजन ट्रांसफर मतलब ज्यादा प्रोटीन बनना, ज्यादा अमाइनो एसिड बनना, ज्यादा प्रोटीन बनना। चलिए फिर आज का हमारा टॉपिक है Biological Nitrogen Fixation. अब यहाँ पे Biological Nitrogen Fixation का मतलब क्या है? जो हवा में नाइट्रोजन थी वो कौन कन्वर्ट कर सकते हैं? सिर्फ प्रोकैरियोट्स। अब प्रोकैरियोट्स के पास ऐसा क्या है जिससे वो हवा की नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर रहे हैं? तो अगर प्रोकैरियोट्स हवा की नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर रहे हैं अमोनियम आयंस में या नाइट्राइट्स में या नाइट्रेट्स में, तो उनके पास ऐसा क्या है? उनके पास है नाइट्रोजनेज एंजाइम। उनके पास है नाइट्रोजनेज एंजाइम जो ना ही हमारे पास है ना ही प्लांट्स के पास है। नाइट्रोजनेज एंजाइम यूकैरियोट्स के पास नहीं है। नाइट्रोजनेज एंजाइम किसका फीचर है? Only present in prokaryotes. किसके पास प्रेजेंट है? Only present in prokaryotes. Prokaryotes में प्रेजेंट है सिर्फ। इतनी बात होगी। दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या आता है नाइट्रोजनेज एंजाइम के बारे में कि ये ऑक्सीजन को ससेप्टेबल होता है, सेंसिटिव होता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में काम नहीं कर सकता। Is susceptible to oxygen. तो कैसे वर्क करता है? वर्क्स इन एनारोबिक कंडीशंस। किस कंडीशन में काम करेगा? वर्क्स इन एनारोबिक कंडीशंस। और करता क्या है? Convert nitrogen into available form, available form में कन्वर्ट करेगा। ठीक है, तो ये सारे कुछ फीचर्स हैं नाइट्रोजनेज एंजाइम के। और अगर हम बात करें तो ये बना किसका होता है? Formed of molybdenum iron complex. ठीक है, किसका बना होता है? मोलिब्डेनम आयरन कॉम्प्लेक्स का बना होता है। अब अगर हम नाइट्रोजनेज एंजाइम के एक स्पेशल फीचर की बात करते हैं तो जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है वो तीन जनरली आयरन का बना हो सकता है, मोलिब्डेनम का हो सकता है, वेनेडियम का हो सकता है। तो मैक्सिमम टाइम्स तो ये मोलिब्डेनम आयरन कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है, और sometimes it is iron complex and sometime it is vanadium का भी बना हो सकता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब ये जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है ये दो कंपोनेंट्स का बना है। Nitrogenase enzyme is made up of two components, component one and component two.
कंपोनेंट 2। तो कंपोनेंट 1 क्या है? देखो कंपोनेंट 1 जो है वो 4 सब यूनिट का बना है, कंपोनेंट 2 2 सब यूनिट का बना होता है। तो कंपोनेंट 1 4 सब यूनिट्स का एंड कंपोनेंट 2 2 सब यूनिट्स का। कैसे? डायग्राम देखिए, ये 2 सब यूनिट, इसी में एक और, दो और सब यूनिट, ठीक है, इसी में एक और सब यूनिट, ऐसे ही कंपोनेंट 2 2 सब यूनिट, ठीक है, सिर्फ 2 सब यूनिट। अब यहाँ पे ये जो 4 सब यूनिट का है ये 2 अल्फा यूनिट्स का है एंड 2 बीटा यूनिट्स का, और ये 2 का ही है, तो अल्फा ये वाली सब यूनिट है, बीटा ये वाली, ठीक है। और ये जो बना है ये बना है एफी मोलिब्डेनम कॉम्प्लेक्स का। किसका बना है? एफी मोलिब्डेनम कॉम्प्लेक्स का। एंड ये बना है सिर्फ एफी कॉम्प्लेक्स का, ये बना है सिर्फ एफी कॉम्प्लेक्स का। इसको, इस कॉम्प्लेक्स को क्या बोलेंगे? डाइनाइट्रोजनेज भी बोलते हैं, डाइनाइट्रोजनेज भी बोलते हैं कंपोनेंट 1 को। एंड दूसरे को डाइनाइट्रोजनेज रिडक्टेज भी बोलते हैं, डाइनाइट्रोजनेज रिडक्टेज भी बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? डाइनाइट्रोजनेज रिडक्टेज, शॉर्ट में डीएनआर, और इसको क्या बोलेंगे? डीएन। इतनी बात क्लियर होगी, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पे ध्यान से समझो, ये है एफी कॉम्प्लेक्स, एफी अकेला, और ये क्या है? FeMO complex, FeMO complex, ठीक है। अब यहाँ पे एक और कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है जिसको बोलते हैं FeS complex, जिसको क्या बोलते हैं? FeS complex. और यहाँ पे भी कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है जिसको क्या बोलते हैं? FE complex, FE complex, और P complex भी बोलते हैं। इसी FE complex को P complex भी बोल देते हैं। इतनी बात क्लियर होगी, ठीक है। अब होता क्या है, जनरली जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है उसकी रिएक्शन क्या होती है कि एक N2 का मॉलिक्यूल है, N2 के मॉलिक्यूल में 16 ATP add होंगे, प्लस 8 इलेक्ट्रॉन्स ऐड हुए, प्लस 8 H positive add हुए, और क्या बन रहा है यहाँ पे? N2 से 2 अमोनिया बन रहे, 2 अमोनिया बने, 16 ADP convert हो गए, 16 इनऑर्गेनिक फॉस्फेट प्लस H2, ठीक है, इतनी बात होगी।
अब यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं ये किसी कॉम्प्लेक्स से आएंगे, ठीक है। तो वो कॉम्प्लेक्स क्या है, फेरिडॉक्सिन। अब फेरिडॉक्सिन इलेक्ट्रॉन्स को दे रहा है, किसको, FeS complex को, और खुद फेरिडॉक्सिन रिड्यूस हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। फेरिडॉक्स जब कोई इलेक्ट्रॉन देता है तो वो ऑक्सीडाइज हो जाता है और उसकी रिडक्शन हो जाती है, ठीक है, ऑक्सीडाइज होके रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। इतनी बात हो गई, रिडक्शन हो रही है उसकी, मतलब ऑक्सीडाइज हो रहा है तो मतलब रिडक्शन हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हुआ। अब यही कॉम्प्लेक्स एटीपेज की तरह भी काम करता है, तो एटीपी भी ले रहा है, इलेक्ट्रॉन्स भी ले रहा है, एटीपी भी ले रहा है और H positive ions भी ले रहा है, सब कुछ हो गया। एटीपेज एक्टिविटी है इसकी, एटीपेज एक्टिविटी इसकी है और इसकी कैटालिटिक एक्टिविटी है, कंपोनेंट 1 की कैटालिटिक एक्टिविटी है। दोनों बातें क्लियर होगी। अब यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन आए ये FeS complex के बाद चले गए और FD क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। यहां से ये जो इलेक्ट्रॉन है ये पास हुए, यहां से ये इलेक्ट्रॉन पास हुए Fe complex 1 पे, फिर Fe complex 2 पे, और इसी से क्या हुआ, रिडक्शन हुई किसकी, N2 की, एक मॉलिक्यूल के N2 की दो मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया में। अब जब N2 ammonia में दो मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हुआ, कितने ATP लग रहे हैं, 16 ATP, और अगर एक अमोनिया बन रहा है तो कितने ATP लगेंगे, 8 ATP। बात क्लियर हो गई, ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब चलिए इसको एक बार फिर से देखते हैं क्या बताया मैंने। देखो पहला पॉइंट क्या था, Nitrogenase enzyme consist of two components, consist of दो कंपोनेंट्स का बना है, कौन से कौन से, component 1 and component 2, component 1 and component 2। जो कंपोनेंट 1 है वो क्या है, जो कंपोनेंट 1 है वो हेटेरोटेट्रामर है, अलग अलग टाइप के चार मॉलिक्यूल्स हैं तो चार है उसमें हेटेरोटेट्रामर, और कंपोनेंट 2 क्या है, हेटेरोडाइमर, हेटेरोडाइमर। और इस कंपोनेंट 1 को क्या बोलते हैं, डाइनाइट्रोजनेज, डाइनाइट्रोजनेज बोलते हैं। और कंपोनेंट 2 को क्या बोलते हैं, डाइनाइट्रोजनेज रिडक्टेज, रिडक्शन हो रही है ना वहां पे फेरिडॉक्सिन की, रिड्यूस ऑक्सीडाइज हो रहा है मतलब रिडक्शन हो रही है, ठीक है। तो ये बात हो गई। उसके बाद सेकेंड पॉइंट, यहाँ पे ferredoxin donate electrons to component 2, component 2 को क्या करेगा, सॉरी किसको दे रहा है, FeS complex को, जो कहां पे है, कंपोनेंट 2 पे है, ठीक है, जो कहां पे है, कंपोनेंट 2 पे है। FeS complex को इलेक्ट्रॉन्स डोनेट कर रहा है फेरिडॉक्सिन, एंड बदले में ferredoxin get oxidized, ferredoxin get oxidized, oxidize हो रहा है बदले में, ठीक है। And electrons are, those electrons are transferred to Fe complex, Fe complex को, ठीक है। और इन this process, अच्छा रुको पहले और लिखते हैं, ट्रांसफर हुआ Fe complex पे, Fe complex 1 से Fe complex 2 को, इस पे लिखेंगे नहीं, बस बता रही हूँ, Fe complex 1 से Fe complex 2 पे ट्रांसफर हुआ। फिर वही जो इलेक्ट्रॉन्स थे उनकी वजह से क्या हुआ, thus nitrogen molecule, one molecule of nitrogen is converted into 2 molecules of NH3, 2 molecules of ammonia. इतनी प्रोसेस में क्या हो रहा है, next point, in this process 16 ATP are utilized, 16 ATP, 8 H positive and 8 electrons are utilized, ठीक है, 8 इलेक्ट्रॉन्स इस प्रोसेस में यूटिलाइज हो चुके हैं। So for one molecule of NH3, एक अमोनिया बनने के लिए one molecule of NH3, 8 ATP are utilized, 8 ATP are utilized, ठीक है। इतनी बात क्लियर होगी, समझ आ गया, यही बोला हमने, ठीक है, यही बोला, 8 इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं फेरिडॉक्सिन से, फेरिडॉक्सिन क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, और इसकी क्या है, कंपोनेंट 2 की एटीपेज एक्टिविटी है, एटीपी यूज यहाँ पे हो रहा है, एटीपी H positive सब यूज हो रहा है, और फिर यही इलेक्ट्रॉन्स कहाँ ट्रांसफर हो रहे हैं, एफई कॉम्प्लेक्स में, एफई कॉम्प्लेक्स से एफई कॉम्प्लेक्स 2 में, ठीक है। और फिर इसको हम पी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, और इसी की वजह से जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ ट्रांसफर हुए N2 convert हो रहा है दो मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया में। क्लियर होगी बात? ठीक है, क्लियर होगी बात, डन। अब नाइट्रोजनेज एंजाइम काम कैसे कर रहा है, एक्टिविटी ऑफ नाइट्रोजनेज एंजाइम, इसको देखो, एक्टिविटी ऑफ नाइट्रोजनेज एंजाइम, ठीक है। यहाँ पे ये नाइट्रोजनेज एंजाइम, ठीक है, नाइट्रोजनेज एंजाइम, दो मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं, दो आई Ni, ठीक है। यहाँ पे आगे क्या हुआ, ये जुड़ गई नाइट्रोजनेज एंजाइम के साथ, यही नाइट्रोजन कहाँ जुड़ गई, नाइट्रोजनेज एंजाइम के साथ जुड़ गई, ठीक है। उसके बाद H positive आए, दो H positive आ रहे हैं यहाँ पे, दो H positive क्या कर रहे हैं, ये फिर से ये नाइट्रोजनेज एंजाइम है, दो H positive आए फिर से, वो क्या कर रहे हैं, N के साथ H को जोड़ रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक बॉन्ड टूट रहा है, ठीक है, N के साथ H जुड़ रहा है और एक बॉन्ड टूट रहा है। फिर से यही हुआ, दो और क्या आए, हाइड्रोजन आए, दो और हाइड्रोजन आए, यहाँ पे फिर से वही एक्टिविटी हो रही है। यहाँ पे क्या हुआ, नाइट्रोजन का एक और बॉन्ड टूटा, एक बॉन्ड रह गया, और नाइट्रोजन के दो बॉन्ड बन गए हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। फिर से क्या हुआ, फिर से दो हाइड्रोजन आए, ठीक है, दो हाइड्रोजन आए, फिर से यही एक्टिविटी हुई, ठीक है, फिर से यही एक्टिविटी हुई, यहाँ पे N है, ठीक है। अब N क्या हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, N का ट्रिपल बॉन्ड बन गया और ये N अलग हो गया। फिर ये फिर से चला गया, नाइट्रोजनेज एंजाइम फिर से चला गया दूसरे हंट पे, फिर से NADP, फिर से कौन से वाले उसको लेने, फिर से लेने चला गया, ठीक है। अब यहाँ पे 6 हाइड्रोजन यूज हो गई, 6 हाइड्रोजन, ये H positive नहीं है, ये हाइड्रोजन है, ठीक है। 6 हाइड्रोजन यूज हो गई और तभी एंड में H2 बनते हैं, बचते हैं, ठीक है। तो ये एक्टिविटी हो गई नाइट्रोजनेज एंजाइम की। ये बात क्लियर हो गई, समझ आया आज क्या पढ़ा? तो इस तरह से काम करता है नाइट्रोजनेज एंजाइम। अब सॉरी, ये ट्रिपल बॉन्ड नहीं बनेगा, यहाँ पे NH3 बन जाएगा, ये NH3 बन जाएगा। तो दो मॉलिक्यूल्स बन गए अमोनिया के, दो मॉलिक्यूल्स बन गए अमोनिया के और वो अलग हो गए, और ये फिर से चला गया, अब ये अमोनिया कन्वर्ट हो गया और ये फिर से चला गया अगली नाइट्रोजन को लेके सारा काम। क्लियर हो गया, ठीक है। यहाँ पे पहले क्या हुआ, नाइट्रोजन आई, N2 आया, N2 को इसने लिया, किसने, नाइट्रोजनेज एंजाइम ने, नाइट्रोजनेज एंजाइम ने N2 को ले लिया। अब यहाँ पे दो हाइड्रोजन ऐड हुआ, इन्होंने एक बॉन्ड टूटा, दो हाइड्रोजन ऐड हो गए, फिर से दो हाइड्रोजन बॉन्ड, एक और बॉन्ड टूटा, हाइड्रोजन आ गए, फिर से दो हाइड्रोजन आए और ये क्या हुआ, तीनों बॉन्ड टूट गए और ये दो अमोनिया के मॉलिक्यूल्स अलग हो गए, ठीक है। 2 ammonia separate and nitrogenase enzyme फिर से चला गया वही एटमॉस्फेयर से काम करने, ठीक है। बात क्लियर हुई? अब देखो ध्यान से, तो आज हमने नाइट्रोजनेज एंजाइम के बारे में पढ़ा, जो MOFE complex है, किसमें प्रेजेंट है, सिर्फ प्रोकैरियोट्स में प्रेजेंट है, O2 के प्रेजेंस में काम नहीं करेगा और एनारोबिक कंडीशंस में काम करेगा, पर नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देगा टू अवेलेबल फॉर्म, ठीक है, उसकी अवेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा। अब यहाँ पे एक और चीज पढ़ो, एक और एग्जांपल देती हूँ। यहाँ पे साइनोबैक्टीरिया सुना होगा आपने, जैसे एनाबीना नोस्टोक, साइनोबैक्टीरिया है जैसे एनाबीना नोस्टोक, ये भी क्या है, प्रोकैरियोट्स है। ये क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। अब कैसे करते हैं, ये कुछ इस तरह से इनका जो स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। यहाँ पे ये क्या बना रहे हैं, हेट्रोसिस्ट बनाते हैं। हेट्रोसिस्ट वो स्पेशलाइज्ड सेल है जो एनारोबिक कंडीशंस को प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इनके पास स्पेशलाइज्ड सेल होते हैं जो एनारोबिक कंडीशंस में को मेंटेन करते हैं, और यहीं पे जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है वो यहाँ पे काम करेगा इस कंडीशन में, ठीक है। तो साइनोबैक्टीरिया has some specialized cell. इनके पास क्या है, स्पेशलाइज्ड सेल है, जिनको क्या बोलना, known as heterocyst, known as heterocyst, ठीक है, which help cyanobacteria to maintain anaerobic conditions, anaerobic conditions, ठीक है। इनके पास स्पेशलाइज्ड सेल हैं जो हेल्प करते हैं मेंटेन करने के लिए कैसी कंडीशंस, एनारोबिक कंडीशंस। हेटेरोसिस्ट की हेल्प से क्या कर सकते हैं ये साइनोबैक्टीरिया एनारोबिक कंडीशंस को मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। इतनी बात हो गई। फिर नाइट्रोजनेज के दो कंपोनेंट्स है, component 1, component 2। Component 1 4 sub units का है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, हेटेरो टेट्रामर बोल देते हैं, ठीक है। और दो अल्फा और दो beta, alpha alpha beta beta, ठीक है। और FeMO complex के बने हैं ये, FeMO complex के बने हैं, और इनको क्या बोलते हैं, डाइनाइट्रोजनेज बोलते हैं, ऑल्सो नोन एज डाइनाइट्रोजन, ठीक है। और कैसी एक्टिविटी है इनकी, कैटालिटिक एक्टिविटी है। कैसी एक्टिविटी है, कैटालिटिक एक्टिविटी। ये बात हो गई। अब कंपोनेंट 2 पे आ जाते हैं, दो सब यूनिट है, इसलिए क्या बोलेंगे, हेट्रोडाइमर बोल देते हैं। दो सब यूनिट का बना है हेट्रोडाइमर और Fe complex का बना है, और इसको क्या बोलते हैं, डाइनाइट्रोजनेज रिडक्टेज बोल देते हैं, डाइनाइट्रोजनेज रिडक्टेज। और इस पे प्रेजेंट है, कंपोनेंट 2 पे प्रेजेंट है FeS complex, FeS contains FeS complex. Component 2 पे क्या प्रेजेंट है, FeS complex. Component 1 पे क्या प्रेजेंट है, Fe complex, contain Fe complex, ठीक है। अब होता क्या है यहाँ पे, फेरिडोक्सिन क्या है, electron donor, ferredoxin electron donor है जो इलेक्ट्रॉन्स देता है FeS complex को, और खुद क्या हो रहा है यहाँ पे, ऑक्सीडाइज हो रहा है, फेरिडोक्सिन यहाँ पे ऑक्सीडाइज हो रहा है। अब यहाँ पे ही ATP use हो रहा है क्योंकि इसकी ATPase activity है, और यहीं पे H positive use हो रहे हैं। अब जैसे ही 8 इलेक्ट्रॉन्स आए FeS complex के पास, ये ट्रांसपोर्ट करता है उन इलेक्ट्रॉन्स को Fe complex के पास, फिर फर्दर दूसरे कॉम्प्लेक्स के पास जा रहे हैं। इसी पूरी ड्यूरेशन में ATP use हो रहे हैं, कितने, 16 ATP use हो रहे हैं और 8 H positive use हो रहे हैं। और इसी में N2 convert हो रही है दो मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया में, दो ऑफ अमोनिया में। तो ओवरऑल रिएक्शन क्या है, 1 molecule of nitrogen plus 16 ATP plus 8 electrons plus 8 H positive give rise to 2NH3 plus 6 ADP plus 6 inorganic phosphate plus H2। ठीक है, 8 H positive से क्या बन रही है यहाँ पे H, और बाकी यूज हो गए, ठीक है, बाकी यूज हो गए, 2 H2 बचे, जो 2 H2 बचे, और ये पूरी रिएक्शन इस तरह से चलती है। ठीक है, फिर यही मैंने आपको एक इस फॉर्म में बता दिया, रिटर्न फॉर्म में। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये सारी कितने हाइड्रोजन लगे, 2 हाइड्रोजन, 2 हाइड्रोजन, 2 हाइड्रोजन एंड 2 हाइड्रोजन बच जाते हैं एंड में, 2 हाइड्रोजन एंड में बच जाते हैं, वो इसी वजह से क्योंकि 6 हाइड्रोजन H positive use हो जाते हैं। इतनी बात क्लियर होगी, वर्किंग समझ आ गई नाइट्रोजनेज एंजाइम की। I hope ये आपको क्लियर होगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम क्या डिस्कस करेंगे, Biological Nitrogen Fixation. उसमें काफी सारे, मतलब ये भी Biological Nitrogen Fixation है। अब ये नाइट्रोजनेज एंजाइम किस किस बैक्टीरिया में प्रेजेंट है, किस किस प्रोकैरियोट में प्रेजेंट है, किस किस साइनोबैक्टीरिया में प्रेजेंट है, ये पढ़ेंगे। और एक की एक्टिविटी भी देखेंगे कि प्लांट उसको कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है और प्लांट में वो कैसे इफेक्ट हो रहा है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।